So hey everyone, this is Paras Mishra. आज के इस वीडियो में मैं आपको क्या बताने वाला हूँ, आज के इस वीडियो में मैं आपको BA Political Science का सिलेबस बताने वाला हूँ, सिक्स सेमेस्टर जो कि Final Year होता है, किसमें MDU university, Maharshi Dayanand university और CDLU university. Book का जो नाम है आपका वो comparative politics of UK and USA है, और इसके चैप्टर्स के नाम मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है, यूनिट वाइज बताऊँगा। और, उम, सिक्स सेमेस्टर का सिलेबस है, इससे पहले की वीडियो भी आप लोगों ने देखी, आपको अच्छा लगा, आपको कहा कि फिर से बताओ तो मैं बता रहा हूँ। छठा सेमेस्टर का सिलेबस है। इसमें बेसिकली क्या है, इसमें आपको इंटरनेशनल रिलेशन का थोड़ा बहुत झलक दिखाया गया है और क्या होता है इंटरनेशनली ऑर्गेनाइजेशन वगैरह के बारे में बताया गया। तो बात करते हैं, पहला चैप्टर जो हमारा वो है origin and evolution of League of Nation, ये यूनिट वन का है, ठीक है, याद रखना। चार यूनिट है total. Origin and evolution of League of Nation. अब लीग ऑफ नेशन क्या था, तो क्योंकि इंट्रोडक्शन वीडियो है तो ज़्यादा बताऊंगा नहीं। वर्ल्ड वॉर ना हो कोई, इसलिए एक लीग ऑफ नेशन बनाया जाता है। वर्ल्ड वॉर टू के बाद लीग ऑफ नेशन को ख़त्म कर दिया जाता है और यूनाइटेड नेशन बनाया जाता है। उसके बाद हमारा origin and evolution of UN, United Nation. उसके बाद लीग ऑफ नेशन, LON मतलब league of nation and UN, इन दोनों का कंपैरिजन किया जाएगा इस चैप्टर में। Then हमारा unit two, general assembly, security council. चौथा चैप्टर हमारा जनरल असेंबली, फिर है सिक्योरिटी काउंसिल, फिर है economic and social council unit two में, ठीक है। अगला चैप्टर जो हमारा वो सातवां, international trusteeship council, international court of justice. Internationally है सब कुछ आपका, इस बार इंडिया के पर्सपेक्टिव से कुछ नहीं पढ़ रहे हो, ठीक है। फिर हमारा नौवां सेक्रेटेरिएट, सचिवालय जिसे कहते हैं। दसवां हमारा specialised agency of UN, United Nation. Agencies कौन कौन सी आपने सुना होगा, यूएनएचसी है, यूएन पीस, पीस वाले, शांति वाले, यूएनएफसीसी है, फॉरेन फॉरेस्ट वाले, तो ये जी, यूएनजीए, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, तो ये सब की बात हो रही है। फिर अगला ग्यारहवें चैप्टर जो है हमारा, ये हम अब यूनिट चार पे आ गए, ठीक है। ग्यारहवां चैप्टर जो है आपका वो है peace making and peace improve enforcement. फिर उसके बाद है peace building and peace keeping, क्योंकि यूनाइटेड नेशन का काम ही है शांति बनाए रखना, कहीं युद्ध ना हो, कहीं कुछ ना हो, तो इसलिए you peace building and peace keeping. फिर हमारा अगला तेरहवां यूएन एंड डिसआर्मामेंट, ठीक है, ये हमारा तेरहवां चैप्टर। फिर इसके बाद जो चौदहवां है हमारा वो है democratisation of UN and India's claim for permanent member. अब इंडिया कह रहा है कि उसको वीटो पावर दो, तो उसके बारे में इस चैप्टर चौदहवें चैप्टर में बताया होगा आपको, पढ़ाया जाएगा। इसमें केवल पांच ही देश है जिनके पास वीटो पावर है। वीटो क्या होता है कि किसी भी चीज़ पे परमानेंटली रोक लगा सकते हैं, उस पर उस टॉपिक पे फिर बात ही नहीं होगा असेंबली में। फिर जो लास्ट चैप्टर हमारा वो है असेसमेंट ऑफ यूनाइटेड नेशन। तो ये पंद्रह चैप्टर है जो कि आपका सिक्स सेमेस्टर में है। होप सो वीडियो अच्छा हो, मिलेंगे फिर नई वीडियो में। और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर लो। हर चीज़ से रिलेटेड आपको MDU या कोई भी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड आपको यहाँ पे सभी जानकारी मिलेगी। मिलेंगे फिर नई वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।